तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। Compare the properties of electrons, protons and neutrons. तो हम यहाँ पे तीनों की प्रॉपर्टीज़ को कैसे कंपेयर कर पाएंगे वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो हमें यहाँ पे तीनों की प्रॉपर्टीज़ कंपेयर करने के लिए हमें यहाँ पे रिलेटिव मास पता होना चाहिए, रिलेटिव चार्ज पता होना चाहिए और इनकी यहाँ पे लोकेशन पता होनी चाहिए कि एटम में इनकी जो लोकेशन है वो यहाँ पर कहाँ पर होती है। तो देखते हैं यहाँ पे इसके लिए मैं एक टेबल बना देता हूँ। तो टेबल में सबसे पहले मैं यहाँ पे सब एटॉमिक पार्टिकल्स लिख लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, protons एंड neutrons ये हमारे क्या है, सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, सब एटॉमिक पार्टिकल्स। क्या लिखेंगे, सब एटॉमिक पार्टिकल्स, क्योंकि एटम के सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं ये हमारे electrons, protons एंड neutrons. तो वो भी लिख देते हैं। पहला हमारा यहाँ पे क्या है, प्रोटॉन हो गया। सेकंड हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकंड हमारा हो गया यहाँ पे न्यूट्रॉन, और थर्ड हम यहाँ पे लिख लेते हैं, थर्ड हम यहाँ पे लिख लेते हैं इलेक्ट्रॉन। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके रिलेटिव मास की। तो यहाँ पे रिलेटिव मास क्या होता है वो हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। जो इसका मास होता है उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, रिलेटिव मास बोलते हैं। तो प्रोटॉन का यहाँ पे कितना होता है, वन एटॉमिक मास यूनिट के बराबर होता है। न्यूट्रॉन का भी यहाँ पे वन एटॉमिक मास यूनिट के बराबर होता है। और इलेक्ट्रॉन जो होता है यहाँ पे प्रोटॉन से कंपेयर किया जाए तो वो यहाँ पे कितना होता है, one upon one eight four zero times of proton होता है। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, one upon one eight four zero लिख देंगे अगर इसको हम यहाँ पे प्रोटॉन से कंपेयर करते हैं तो। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके रिलेटिव चार्ज की। इसकी बात कर लेते हैं यहाँ पे रिलेटिव चार्ज की कि इन पे किस प्रकार का जो चार्ज होता है। तो सबसे पहले प्रोटॉन पे हमारा पॉजिटिव चार्ज होता है तो पॉजिटिव वन लिखेंगे। न्यूट्रॉन पे किसी भी प्रकार का चार्ज नहीं होता तो इसको यहाँ पे जीरो लिखेंगे। और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है तो यहाँ पे नेगेटिव वन लिखेंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इनकी लोकेशन की कि यहाँ पे जो उनका लोकेशन होता है एटम में कहाँ पर होता है। तो लोकेशन इन द atom, तो जो यहाँ पे लोकेशन रहता है एटम में वो यहाँ पे प्रोटॉन का रहता है न्यूक्लियस में, तो हम यहाँ पे सिंपल लिख देते हैं न्यूक्लियस पे रहता है। और न्यूट्रॉन का भी यहाँ पे कहाँ रहता है, न्यूक्लियस में रहता है। और बट जब जो इलेक्ट्रॉन का होता है वो यहाँ पे कहाँ रहता है, आउटसाइड न्यूक्लियस रहता है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं आउटसाइड न्यूक्लियस रहता है। आउटसाइड न्यूक्लियस रहने की वजह से जो इलेक्ट्रॉन का जो रिलेटिव मास या इसका जो मास होता है वो हम नहीं लेते अगर हम यहाँ पे एटॉमिक मास की बात करें तो। इलेक्ट्रॉन का मास यहाँ पे काफ़ी कम होने के कारण जब हम यहाँ पे मास नंबर किसी भी एलिमेंट और एटम का निकालते हैं तो हम उसमें इलेक्ट्रॉन का मास नहीं लिखते हैं क्योंकि ये बिल्कुल ना के बराबर होता है। तो ये भी चीज़ आपको पता होनी चाहिए और आप ये वाली प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे लिख के इसको कंपेयर कर सकते हैं। और इसको मैं यहाँ पे बॉक्स में बना देता हूँ, आप भी यहाँ पे बॉक्स में बना के इनको यहाँ पे अलग-अलग सेपरेट कर सकते हैं। होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है। What are the limitations of J J Thomson's model of the atom. तो Joseph John Thomson model atom के यहाँ पे क्या क्या लिमिटेशंस हैं वो हमें यहाँ पे क्या करने बताने हैं। तो देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला point, J J Thomson models of the atom could not explain the result of alpha particles scattering experiment carried out by Rutherford. तो यहाँ पे रुथरफोर्ड ने क्या करा था, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग का एक्सपेरिमेंट किया था गोल्ड फॉइल पे, तो उसको यहाँ पे थॉम्सन मॉडल ने एक्सप्लेन नहीं किया। तो एक तो यहाँ पे इसका ये लिमिटेशन हो गया। आगे देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, J J Thomson model of the atom could not explain why most of the positively charged alpha particles pass straight through the gold foil. A few alpha particles are deflected through small and large angles, whereas a few alpha particles completely rebound on hitting the gold foil and turn back on their path. तो यहाँ पे जो जे जे थॉम्सन ने यहाँ पे रुथरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट को बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं किया। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ जो रुथरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट किया था वहाँ पे क्या किया था। तो उन्होंने यहाँ पे क्या करा था, गोल्ड फॉइल लिया था। गोल्ड फॉइल के जो एटम है उसमें यहाँ पे क्या होता है, मिडल में न्यूक्लियस होता है, बट ये पता नहीं था उनको पहले, बाद में पता चला कि जो इनके मिडल में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, वो यहाँ पे अल्फा स्केटरिंग पार्टिकल से पता चला। तो मान लो कि यहाँ पे बीच में इनके न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस में हमारा यहाँ पे क्या होता है, प्रोटॉन होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो इन्होंने यहाँ पे क्या करा, हीलियम के यहाँ पे अल्फा पार्टिकल्स क्या करे, इस पे स्कैटर करवाए। तो जब यहाँ पे अल्फा पार्टिकल्स स्कैटरिंग करेंगे यहाँ पे गोल्ड फॉइल के एटम से, तो अगर वो यहाँ पे न्यूक्लियस के थोड़े से पास से जाएंगे तो हल्का सा डिफ्लेक्शन होगा, अगर ज़्यादा पास से जाएंगे तो ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा, अगर बिल्कुल यहाँ पे न्यूक्लियस से टकराएंगे जो कि पॉजिटिवली चार्ज होता है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वापसी हो जाएगा। डिफ्लेक्शन इसलिए शो करेगा क्योंकि ये भी हमारा यहाँ पे जो अल्फा पार्टिकल से पॉजिटिवली चार्ज है और जो यहाँ पे मिडल में न्यूक्लियस होता है ये भी हमारा क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, जिसकी वजह से पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे क्या होते हैं, रेपेल होते हैं। रेपेल की वजह से यहाँ पे छोटा डिफ्लेक्शन, लार्ज डिफ्लेक्शन और कुछ जो अल्फा पार्टिकल से वापस आ पाएंगे वो यहाँ पे किस वजह से आ पाएंगे, because of positive charge nucleus, क्योंकि यहाँ पे न्यूक्लियस पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होंगे, उससे टकराएंगे तो वापस आ जाएंगे। तो ये हमारा किसका एक्सपेरिमेंट था, रूथरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट था, जो कि उन्होंने बताया था कि जो protons की प्रेजेंस होती है वो यहाँ पे क्या होती है, मिडल में होती है। और जे जे थॉम्सन का जो मॉडल था वो यहाँ पे क्या था, वाटरमेलन जैसा था, जो कि यहाँ पे जो उसके बीज होते वो इलेक्ट्रॉन थे और जो यहाँ पे रेड कलर का पार्ट था वो यहाँ पे क्या थे, पॉजिटिव चार्ज स्फीयर थे। तो वो यहाँ पे कम्प्लीटली डिफरेंट था रुथरफोर्ड मॉडल के हिसाब से, जिसकी वजह से यहाँ पे इसकी ये लिमिटेशन है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके सेकंड पॉइंट की। J J Thomson model of the atom was just based on imagination.
वो उनके यहाँ पे इमेजिनेशन बेस था, ना कि एक्सपेरिमेंटल बेस था। क्योंकि यहाँ पे रुथरफोर्ड ने जब एक्सपेरिमेंट किया तो उन्हें यहाँ पे एक्चुअल पता चला कि जो यहाँ पे न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस जो होता है पॉजिटिवली चार्ज होता है और न्यूक्लियस में ही हमारे यहाँ पे प्रोटॉन होता है और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो अपने ऑर्बिट में घूम रहा होता है, मतलब यहाँ पे कहाँ पर घूम रहा होता है, यहाँ पर घूम रहा होता है इलेक्ट्रॉन। तो ये किसने बताया हमें, रुथरफोर्ड मॉडल्स के एक्सपेरिमेंट से पता चला। तो ये यहाँ पे क्या इनके लिमिटेशन है जे जे थॉम्सन के। होप आपको यहाँ पे समझ में आ गए होंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है, what are the limitations of Rutherford's model of the atom. तो हमें यहाँ पे रुथरफोर्ड्स मॉडल के हमें यहाँ पे क्या बतानी है, लिमिटेशन बतानी है। हम यहाँ पे इसको लिमिटेशन बोल रहे हैं या हम इसको ड्रॉबैक्स बोल रहे हैं, दोनों यहाँ पे क्या होगी, सेम चीज़ होगी। तो अगर यहाँ पे लिमिटेशन की जगह अगर यहाँ पे इसके ड्रॉबैक आते हैं तो आप दोनों चीज़ लिख सकते हो, आपका आंसर गलत नहीं होगा। इन्होंने यहाँ पे एटम की स्टेबिलिटी के बारे में डिफाइन नहीं किया गया। तो स्टेबिलिटी मतलब जैसे कि आपको पता है कि एटम में यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो यहाँ पे न्यूक्लियस के क्या होता है, चारों तरफ यहाँ पे रिवॉल्व कर रहा होता है। अगर हम यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ऑफ फिजिक्स के हिसाब से चलें, कोई भी जो यहाँ पे चार्ज पार्टिकल्स है अगर वो यहाँ पे मोशन में है तो वो यहाँ पे क्या करेगा, अपनी एनर्जी को यहाँ पे क्या करेगा, लगातार लूज करेगा, लगातार जो उसकी एनर्जी है वो यहाँ पे क्या होगी, ख़त्म होती रहेगी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एटम की बात करूँ तो एटम में यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियस के अराउंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है अपने ऑर्बिट में। तो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे रिवॉल्व करता है वो यहाँ पे धीरे धीरे एनर्जी लूज करेगा और जो यहाँ पे न्यूक्लियस है वो इसको यहाँ पे क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा अपने पास। क्योंकि यहाँ पे फराडेज लॉ के हिसाब से जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स और जो नेगेटिव चार्ज होते हैं वो यहाँ पे आपस में अट्रैक्ट करते हैं। जैसे ही यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी लूज करेगा तो वो धीरे धीरे क्या करेगा, अट्रैक्ट होता होता वो यहाँ पे क्या होगा, न्यूक्लियस की तरफ आएगा और ये यहाँ पे कोलैप्स होके जो एटम है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे। जबकि ऐसा नहीं होता। जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, ये यहाँ पे ऐसे गोल गोल घूमेगा और ऐस, एक ऐसा समय आएगा जो यहाँ पे न्यूक्लियस से टकराएगा और ये यहाँ पे क्या होगा, ख़त्म हो जाएगा। जबकि ऐसा नहीं होता है। तो इसके हिसाब से ये इसका यहाँ पे क्या होगा, ड्रॉबैक होगा। और इसकी जो यहाँ पे स्टेबिलिटी है वो यहाँ पे नील बोहर ने बताया कि इसकी स्टेबिलिटी कैसी है, बट ये यहाँ पे रुथरफोर्ड ने नहीं बताया, तो ये इसका यहाँ पे क्या होगा, ड्रॉबैक होगा। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या पूछा गया है, describe Bohr's model of the atom. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, Bohr's model of the atom का यहाँ पे डायग्राम के साथ साथ इसके बारे में हमें यहाँ पे बताना है। तो देखते हैं हम यहाँ पे इसके बारे में क्या जानते हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे इस यहाँ पे जो मॉडल था इसमें इन्होंने यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बताई थी। तो इस एटम में यहाँ पे तीन पार्टिकल्स होंगे, इलेक्ट्रॉन, protons एंड neutrons. इसको यहाँ पे तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले जो इन्होंने यहाँ पे बताया था, यहाँ पे बताया था कि जो यहाँ पे जो एटम है वो यहाँ पे तीन सब एटॉमिक पार्टिकल से बने हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थ्री sub atomic particles, three sub atomic particles. वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए वो कौन-कौन से पार्टिकल्स थे। एक तो हमारा यहाँ पे क्या था, एक हमारा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, second one is proton, second one is यहाँ पे क्या है हमारा प्रोटॉन है, एंड लास्ट वन इज हमारा यहाँ पे क्या होगा, न्यूट्रॉन होगा। क्या होगा यहाँ पे, न्यूट्रॉन होगा। सेकंड चीज़ जो यहाँ पे इन्होंने बताई थी वो हमारे यहाँ पे क्या बताई थी, जो यहाँ पे प्रोटॉन है और जो यहाँ पे न्यूट्रॉन है दोनों ही यहाँ पे क्या होंगे, एक छोटे से न्यूक्लियस में होंगे और वो न्यूक्लियस यहाँ पे एटम के सेंटर में होगा। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा डायग्राम में, ये हमारे यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियस है, और इसी न्यूक्लियस में यहाँ पे हमारा क्या होगा, प्रोटॉन भी प्रेजेंट होगा और यहाँ पे न्यूट्रॉन भी प्रेजेंट होगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं protons and neutrons are located, protons, protons and neutrons are located, are located, are located in nucleus लिख देता हूँ सिंपल, आप चाहे तो स्मॉल न्यूक्लियस लिख सकते हो या सेंटर ऑफ द एटम लिख सकते हो। तो मैं यहाँ सिंपल लिख देता हूँ protons and neutrons are located in nucleus, ठीक है। और यहाँ पे आप लिख सकते हो at the centre of the atom भी। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके थर्ड पॉइंट की। जो यहाँ पे electrons होता है वो अपने फिक्स्ड ऑर्बिट में यहाँ पे क्या करता है, मूव करता है, और उस फिक्स्ड सर्कुलर पाथ को यहाँ पे क्या बोला जाता है, एनर्जी लेवल बोला जाता है या शेल बोला जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये हमारा यहाँ पे क्या है, एनर्जी लेवल्स दिख रहा है आपको डायग्राम में, इसको यहाँ पे वही बोला जाता है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ जो electrons रिवॉल्व करता है, electrons, electrons revolve, electrons revolves in fixed circular path, in fixed circular paths, circular paths. और इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पे बोलते हैं एनर्जी लेवल और शेल्स भी बोल सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल एनर्जी लेवल्स लिख देता हूँ, एनर्जी लेवल्स, और यहाँ पे चलो शेल्स भी बोल सकते हैं, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको यहाँ पे हम शेल्स भी बोल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके फोर्थ पॉइंट की। फोर्थ पॉइंट यहाँ पे क्या है, जितना भी यहाँ पे जितने भी एनर्जी लेवल हैं इसमें यहाँ पे क्या होता है, फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है। सबके यहाँ पे अलग-अलग एनर्जी होती है, बट सब में क्या होती है, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है। तो वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, each energy level, each energy level, each energy level is associated with a fixed amount of energy. तो यहाँ पे लिख देते हैं each energy level, have a fixed amount of energy, have a fixed amount of energy या it's associated with a fixed amount of energy, कुछ भी लिख सकते हैं। It's fixed a fixed amount of energy. अब यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट है, इसको भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो यहाँ पे जो लास्ट पॉइंट है वो हमारे यहाँ पे कुछ ऐसा है कि जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट में घूमते हैं वो यहाँ पे हमेशा घूमते रहेंगे सेम एनर्जी लेवल से, वो यहाँ पे कभी भी डिक्रीज नहीं होंगे। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं no change in the energy of electrons. तो यहाँ पे लिख देता हूँ no change, no change in the energy of electrons, in the energy of electrons. वो सेम एनर्जी लेवल से यहाँ पे क्या करेंगे, अपने ऑर्बिट में मूव करेंगे और जिसकी वजह से जो हमारा एटम है वो यहाँ पे क्या होगा, स्टेबल रहेगा। और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं नील बोहर्स स्टेबिलिटी की, जो यहाँ पे उन्होंने स्टेबिलिटी बताई थी। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट था वो उन्होंने यहाँ पे ये बताया था कि जो यहाँ पे electrons है वो अपने यहाँ पे एक फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमते हैं, उनका फिक्स्ड एनर्जी लेवल होता है और हर एक जो ऑर्बिट का होता है उसका यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट रेडियस होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा के का यहाँ पे डिफरेंट रेडियस है, फिर उसके बाद आगे हम सेकंड नंबर पे चलेंगे एल वाले पे, इसका डिफरेंट रेडियस है, और अगर हम यहाँ पे एम वाले पे चलेंगे तो इसका यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट रेडियस होगा। अब बात कर लेते हैं इसके यहाँ पे सेकंड पॉइंट की। तो उन्होंने यहाँ पे सेकंड पॉइंट में बताया था कि जितना भी जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूमता है उसका यहाँ पे क्या होता है, एक पर्टिकुलर एनर्जी लेवल होता है। मतलब पर्टिकुलर हर एक ऑर्बिट का एक पर्टिकुलर एनर्जी लेवल होता है, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन है जो ऑर्बिट में घूमते हैं वो अपनी एनर्जी को लूज नहीं करते हैं और जिसकी वजह से जो हमारा यहाँ पे एटम है वो यहाँ पे क्या रहता है, स्टेबल रहता है। तो ये उनका यहाँ पे क्या था, सेकंड पॉइंट था। तो होप आपको यहाँ पे इनकी स्टेबिलिटी के बारे में ही पता चल गया होगा। और यहाँ पे बोहर्स मॉडल ऑफ एटम मैं इससे पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने इसके बारे में पाँच पॉइंट लिख रखे हैं। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन करके बता सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे क्या पूछा गया है। Compare all the proposed models of an atom given in this chapter. तो इस चैप्टर में हमें यहाँ पे तीन मॉडल दिए थे। पहला हमें यहाँ पे थॉम्सन मॉडल दिया था, सेकंड यहाँ पे रूथरफोर्ड्स मॉडल और थर्ड हमारा जो लास्ट है हमारे यहाँ पे कौन सा है, बोहर्स मॉडल। तो तीनों को हम यहाँ पे बारी-बारी से क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे थॉम्सन मॉडल के बारे में। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे Thomson's model of an atom के बारे में कि जो यहाँ पे थॉम्सन मॉडल है वो यहाँ पे क्या कहता है एटम के बारे में। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Thomson model of an atom से पहले यहाँ पे जो थ्योरी चलती थी वो यहाँ पे क्या चलती थी, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, और ये काफ़ी सालों तक चलती रही। और डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी में ये था कि जो यहाँ पे एटम है उससे यहाँ पे छोटा पार्टिकल्स कुछ भी नहीं है, एटम यहाँ पे इनडिविजिबल है।
बाद में हमें यहाँ पे पता चला कि जो एटम है उसको हम यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं, उसके सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, लाइक यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन की खोज भी यहाँ पे क्या हुई थी, सबसे बाद में हुई थी। उससे पहले यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की हुई थी, बाद में यहाँ पे किसकी हुई थी, न्यूट्रॉन की हुई थी। और जो हम यहाँ पे एटॉमिक मास कैलकुलेट करके चलते हैं वो यहाँ पे प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन का करके चलते हैं। इससे पहले यहाँ पे कौन सी थ्योरी चल रही थी, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, और उसके हिसाब से यहाँ पे एटम ही सबसे छोटा पार्टिकल्स था। उसके बाद हमारा जो यहाँ पे जे जे थॉम्सन है उन्होंने यहाँ पे structure of atom को थोड़ा यहाँ पे एक्सप्लेन किया। उन्होंने यहाँ पे बताया कि यहाँ पे क्या होता है, हमारा इलेक्ट्रॉन भी प्रेजेंट होता है और प्रोटॉन भी प्रेजेंट होता है। न्यूट्रॉन की खोज यहाँ पे जेम्स चैडविक ने करी थी 1932 में। और जो यहाँ पे जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज करी थी वो यहाँ पे करी थी 1897 में। और इनके हिसाब से जो यहाँ पे एटम का स्ट्रक्चर होता था वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार होता था जैसे कि आपको यहाँ पे राइट साइड डायग्राम में दिख रहा होगा। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। An atom consist of a positively charge sphere and the electrons are embedded in it. इनके हिसाब से यहाँ पे क्या होता है कि जो यहाँ पे क्या होता है बाकी का जो स्फीयर होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे मैं वाटरमेलन के एग्जांपल से समझाना चाहूँगा कि जो आपको यहाँ पे रेड कलर के दिख रहा है इनके हिसाब से ये हमारा यहाँ पे क्या होता था, प्रोटॉन होता था, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स होता था। और जो यहाँ पे आपको वाटरमेलन में यहाँ पे जो इसके बीज दिख रहे हैं, जो इसके सीड्स दिख रहे हैं, वो इनके हिसाब से यहाँ पे क्या होते थे, इलेक्ट्रॉन होते थे। क्या होते थे इनके हिसाब से, इलेक्ट्रॉन होते थे। जबकि ये स्ट्रक्चर यहाँ पे बिल्कुल सही नहीं है। बाद में यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बताया यहाँ पे रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट के हिसाब से वो यहाँ पे कम्प्लीटली डिफरेंट था। बट अभी हम यहाँ पे किसकी बात करें, अभी हम यहाँ पे थॉम्सन मॉडल की बात करें तो हम अभी देखते हैं इनके हिसाब से क्या स्ट्रक्चर था एटम का। तो इनके हिसाब से जो structure of atom था वो हम यहाँ पे वाटरमेलन के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जो यहाँ पे आपको लाल कलर का दिख रहा होगा वो हमारा यहाँ पे पॉजिटिव था, मतलब वो यहाँ पे क्या था, प्रोटॉन था। और जो इसके बीज है वो यहाँ पे क्या है, इसके इलेक्ट्रॉन है। इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, J J Thomson plum pudding model भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, J J Thomson plum pudding model भी बोलते हैं, क्योंकि जो पुडिंग होता है उसमें यहाँ पे लाल लाल कलर के बीज होते हैं और बाकी पार्ट को यहाँ पे क्या बोला गया था, पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर बोला गया था। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सेकंड पॉइंट की। The positive and negative charge in an atom are equal in magnitude due to which an atom is electrically neutral. तो यहाँ पे थॉम्सन मॉडल के हिसाब से जो यहाँ पे एटम होते हैं उसमें पॉजिटिव चार्ज भी होता है और नेगेटिव चार्ज भी होता है, और दोनों यहाँ पे जो चार्ज होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, अपोजिट इक्वली होते हैं, जिसकी वजह से जो यहाँ पे एटम होता है वो यहाँ पे न्यूट्रल होता है, जिसकी वजह से जो एटम होता है वो यहाँ पे क्या होता है, न्यूट्रल होता है। तो थॉम्सन मॉडल के हिसाब से उन्होंने इस प्रकार यहाँ पे एटम का स्ट्रक्चर हमें दिया था।
और हमें यहाँ पे पता होना चाहिए जो यहाँ पे प्रोटॉन पे चार्ज होता है वो यहाँ पे क्या होता है, one point six into ten की power minus nineteen coulomb positive charge होता है अगर हम यहाँ पे प्रोटॉन की बात करें। और इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी यहाँ पे सेम होता है, बट वो यहाँ पे क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है, जिसकी वजह से इनका जो मैग्नीट्यूड है वो यहाँ पे क्या है, इक्वल है, और जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में क्या बना देते हैं, न्यूट्रल बना देते हैं। होप आपको यहाँ पे Thomson model of an atom के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई परेशानी रह जाती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं Rutherford's model of an atom की। इससे पहले हमने यहाँ पे थॉम्सन मॉडल पढ़ा था और थॉम्सन मॉडल में हमने यहाँ पे क्या पढ़ा था, उसके यहाँ पे स्ट्रक्चर जो पढ़ा था वो यहाँ पे बिल्कुल वाटरमेलन के स्ट्रक्चर जैसा होता था। बट रुथरफोर्ड मॉडल्स के हिसाब से जो इसका स्ट्रक्चर होता है वो यहाँ पे बिल्कुल कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। इसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। An atom consists of a positively charged, dense and very small nucleus containing all the protons and neutrons. ये हमें कैसे पता चला? हमने यहाँ पे रुथरफोर्ड्स एक्सपेरिमेंट किया था जहाँ पे हमने गोल्ड फॉइल लिया था और उसमें हमने अल्फा पार्टिकल्स बॉम्बार्ड करवाए थे, जिससे हमें यहाँ पे पता चला कि जो हमारा एटम है उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और वो भी पॉजिटिवली चार्ज होता है। पॉजिटिव चार्ज जो होता है वो यहाँ पे न्यूक्लियस में प्रोटॉन के प्रेजेंस की वजह से होता है, वो भी हमें यहाँ पे पता होना चाहिए। वही बात यहाँ पे बोली गई है कि जो एटम है वो यहाँ पे क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, डेंस है, काफ़ी घना है और उसका जो न्यूक्लियस है वो यहाँ पे काफ़ी छोटा है। हमें कैसे पता है जो उसका न्यूक्लियस है काफ़ी छोटा है? क्योंकि वहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट किया था उसके जो अल्फा पार्टिकल्स थे वो यहाँ पे ज़्यादातर अल्फा पार्टिकल्स स्ट्रेट चले जा रहे थे, वो न्यूक्लियस से यहाँ पे नहीं टकरा रहे थे। तो जिससे हमें पता चला कि जो न्यूक्लियस है वो यहाँ पे काफ़ी छोटा है और डेंस है। अब देखते हैं यहाँ पे सेकंड पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, the nucleus is surrounded by negatively charge electrons. जो यहाँ पे न्यूक्लियस होता है वो यहाँ पे किसके सराउंड होता है, वो यहाँ पे नेगेटिवली चार्ज electrons के सराउंड होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, बीच में हमारा यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियस है, और इसके यहाँ पे ऑर्बिट में क्या घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है। क्या मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है। ये हमारा रुथरफोर्ड मॉडल्स के स्ट्रक्चर के हिसाब से है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं third point, the electrostatic attraction between the positively charge nucleus and negatively charge electrons hold the atom together. अब यहाँ पे हुआ क्या, जो यहाँ पे न्यूक्लियस है वो यहाँ पे क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, और जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है वो हमारे यहाँ पे क्या है, नेगेटिव चार्ज है, और ये दोनों आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जिसके वजह से ये यहाँ पे एक तरह का एटम बना पा रहे हैं और ये यहाँ पे कोलैप्स नहीं हो रहे हैं। और जो यहाँ पे फोर्थ पॉइंट है वो यहाँ पे क्या बोल रहा है, an atom is electrically neutral. वो यहाँ पे न्यूट्रल किस वजह से, क्योंकि यहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है वो आपस में यहाँ पे क्या हो रहे हैं, कैंसिल आउट हो रहे हैं, और यहाँ पे क्या बना रहे हैं, न्यूट्रल बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, एटम को न्यूट्रल बना रहे हैं।
Most of the atom is empty space. ये हमें यहाँ पे कैसे पता चला, जो एटम बना हुआ है उसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, वो हमें यहाँ पे रुथरफोर्ड्स एक्सपेरिमेंट की वजह से पता चला, क्योंकि यहाँ पे जो काफ़ी अल्फा पार्टिकल्स थे वो यहाँ पे सीधे गुजर जा रहे थे बिना यहाँ पे मिडल पार्ट न्यूक्लियस से टकराए हुए, जिससे हमें यहाँ पे पता चलता था कि न्यूक्लियस काफ़ी छोटा है और बीच में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्री स्पेस है। तो इसलिए यहाँ पे हमें लिखा हुआ है most of the atom is empty space. और अगर मैं यहाँ पे इसको सिंपल स्ट्रक्चर में डिफाइन करना चाहूँ तो बीच में हमारा यहाँ पे क्या होता है, प्रोटॉन होता है जिस पे पॉजिटिवली चार्ज होता है, इसको हम यहाँ पे न्यूक्लियस भी बोलते हैं। और यहाँ पे इस पे क्या होता है, साइड में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है। क्या होता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इसके ऑर्बिट में घूम रहा होता है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन है, ये हमारे यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन है। और ये हमारे यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियस है जिसमें पॉजिटिवली चार्ज है। तो नॉर्मली मैं इसको यहाँ पे न्यूक्लियस लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा किसका है, ये हमारा मान लो कि ये हमारा हाइड्रोजन एटम का है, ये आपको दिख रहा होगा ये हमारा किसका है, हाइड्रोजन एटम का, क्योंकि हाइड्रोजन एटम में एक प्रोटॉन होते हैं और एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। सेम डायग्राम अगर मैं यहाँ पे हीलियम का बनाना चाहूँ तो हीलियम में यहाँ पे क्या होंगे, टू प्रोटॉन होंगे और यहाँ पे क्या होंगे, टू नंबर में न्यूट्रॉन होंगे, और ये हमारा बीच का क्या बनेगा, न्यूक्लियस बनेगा। और साइड में यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे, क्या होंगे, दो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेंगे। और ये जो मैं बना रहा हूँ ये किसका बना रहा हूँ, ये हमारा हीलियम का बन रहा है, क्योंकि हीलियम में यहाँ पे न्यूट्रॉन प्रेजेंट होता है बट यहाँ पे प्रोटॉन में नहीं होता। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। तो ये सब डायग्राम से आपको समझ में आ गया होगा कि रदरफोर्ड मॉडल्स ने यहाँ पे किस हिसाब से एटम का स्ट्रक्चर दिया था। अब हम चलते हैं इसके ड्रॉबैक्स की तरफ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे drawback of Rutherford's model of the atom. तो इसके यहाँ पे क्या-क्या ड्रॉबैक्स हैं, तो सबसे जो मेजर ड्रॉबैक है यहाँ पे रदरफोर्ड मॉडल का, इन्होंने यहाँ पे एटम की स्टेबिलिटी के बारे में डिफाइन नहीं किया गया। तो स्टेबिलिटी मतलब जैसे कि आपको पता है कि एटम में यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो यहाँ पे न्यूक्लियस के क्या होता है, चारों तरफ यहाँ पे रिवॉल्व कर रहा होता है। अगर हम यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ऑफ फिजिक्स के हिसाब से चलें, कोई भी जो यहाँ पे चार्ज पार्टिकल्स है अगर वो यहाँ पे मोशन में है तो वो यहाँ पे क्या करेगा, अपनी एनर्जी को यहाँ पे क्या करेगा, लगातार लूज करेगा, लगातार जो उसकी एनर्जी है वो यहाँ पे क्या होगी, खत्म होती रहेगी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एटम की बात करूँ तो एटम में यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियस के अराउंड यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है अपने ऑर्बिट में। तो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे रिवॉल्व करता है वो यहाँ पे धीरे धीरे एनर्जी लूज करेगा और जो यहाँ पे न्यूक्लियस है वो इसको यहाँ पे क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा अपने पास, क्योंकि यहाँ पे फराडेज लॉ के हिसाब से जो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल्स और जो नेगेटिव चार्ज होते हैं वो यहाँ पे आपस में अट्रैक्ट करते हैं। जैसे ही यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी लूज करेगा तो वो धीरे धीरे क्या करेगा, अट्रैक्ट होता होता वो यहाँ पे क्या होगा, न्यूक्लियस की तरफ आएगा और ये यहाँ पे कोलैप्स होके जो एटम है वो यहाँ पे खत्म हो जाएंगे। जबकि ऐसा नहीं होता। जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, ये यहाँ पे ऐसे गोल गोल घूमेगा और ऐस, एक ऐसा समय आएगा जो यहाँ पे न्यूक्लियस से टकराएगा और ये यहाँ पे क्या होगा, खत्म हो जाएगा। जबकि ऐसा नहीं होता है। तो इसके हिसाब से ये इसका यहाँ पे क्या होगा, ड्रॉबैक होगा।
और इसकी जो यहाँ पे स्टेबिलिटी है वो यहाँ पे नील बोहर ने बताया कि इसकी स्टेबिलिटी कैसी है, बट ये यहाँ पे रदरफोर्ड ने नहीं बताया, तो ये इसका यहाँ पे क्या होगा, ड्रॉबैक होगा। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब जो हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा यहाँ पे Bohr's model of atom. Bohr model यहाँ पे एक तरह से नील बोहर भी बोला जाता है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे इस यहाँ पे जो मॉडल था इसमें इन्होंने यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बताई थी। तो इस एटम में यहाँ पे तीन पार्टिकल्स होंगे, इलेक्ट्रॉन, protons एंड neutrons. इसको यहाँ पे तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले जो इन्होंने यहाँ पे बताया था, यहाँ पे बताया था कि जो यहाँ पे जो एटम है वो यहाँ पे तीन सब एटॉमिक पार्टिकल से बने हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ three sub atomic particles, three sub atomic particles. वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए वो कौन-कौन से पार्टिकल्स थे। एक तो हमारा यहाँ पे क्या था, एक हमारा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, second one is proton, second one is यहाँ पे क्या है हमारा प्रोटॉन है, एंड लास्ट वन इज हमारा यहाँ पे क्या होगा, न्यूट्रॉन होगा। क्या होगा यहाँ पे, न्यूट्रॉन होगा। सेकंड चीज़ जो यहाँ पे इन्होंने बताई थी वो हमारे यहाँ पे क्या बताई थी, जो यहाँ पे प्रोटॉन है और जो यहाँ पे न्यूट्रॉन है दोनों ही यहाँ पे क्या होंगे, एक छोटे से न्यूक्लियस में होंगे और वो न्यूक्लियस यहाँ पे एटम के सेंटर में होगा। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा डायग्राम में, ये हमारे यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियस है, और इसी न्यूक्लियस में यहाँ पे हमारा क्या होगा, प्रोटॉन भी प्रेजेंट होगा और यहाँ पे न्यूट्रॉन भी प्रेजेंट होगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं protons and neutrons are located, protons, protons and neutrons are located, are located, are located in nucleus लिख देता हूँ सिंपल, आप चाहे तो स्मॉल न्यूक्लियस लिख सकते हो या सेंटर ऑफ द एटम लिख सकते हो। तो मैं यहाँ सिंपल लिख देता हूँ protons and neutrons are located in nucleus, ठीक है। और यहाँ पे आप लिख सकते हो at the centre of the atom भी। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके थर्ड पॉइंट की। जो यहाँ पे electrons होता है वो अपने फिक्स्ड ऑर्बिट में यहाँ पे क्या करता है, मूव करता है, और उस फिक्स्ड सर्कुलर पाथ को यहाँ पे क्या बोला जाता है, एनर्जी लेवल बोला जाता है या शेल बोला जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये हमारा यहाँ पे क्या है, एनर्जी लेवल्स दिख रहा है आपको डायग्राम में, इसको यहाँ पे वही बोला जाता है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ जो electrons रिवॉल्व करता है, electrons, electrons revolve, electrons revolves in fixed circular path, in fixed circular paths, circular paths. और इसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पे बोलते हैं एनर्जी लेवल और शेल्स भी बोल सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल एनर्जी लेवल्स लिख देता हूँ, एनर्जी लेवल्स, और यहाँ पे चलो शेल्स भी बोल सकते हैं, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको यहाँ पे हम शेल्स भी बोल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके फोर्थ पॉइंट की। फोर्थ पॉइंट यहाँ पे क्या है, जितना भी यहाँ पे जितने भी एनर्जी लेवल हैं इसमें यहाँ पे क्या होता है, फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है। सबके यहाँ पे अलग अलग एनर्जी होती है, बट सब में क्या होती है, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है। तो वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, each energy level, each energy level, each energy level is associated with a fixed amount of energy. तो यहाँ पे लिख देते हैं each energy level have a fixed amount of energy, have a fixed amount of energy या is associated with a fixed amount of energy, कुछ भी लिख सकते हैं, is fixed a fixed amount of energy. अब यहाँ पे एक लास्ट पॉइंट है, इसको भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो यहाँ पे जो लास्ट पॉइंट है वो हमारे यहाँ पे कुछ ऐसा है कि जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट में घूमते हैं वो यहाँ पे हमेशा घूमते रहेंगे सेम एनर्जी लेवल से, वो यहाँ पे कभी भी डिक्रीज नहीं होंगे। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं no change in the energy of electrons. तो यहाँ पे लिख देता हूँ no change, no change in the energy of electrons, in the energy of electrons. वो सेम एनर्जी लेवल से यहाँ पे क्या करेंगे, अपने ऑर्बिट में मूव करेंगे, और जिसकी वजह से जो हमारा एटम है वो यहाँ पे क्या होगा, स्टेबल रहेगा। और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं नील बोहर्स स्टेबिलिटी की, जो यहाँ पे उन्होंने स्टेबिलिटी बताई थी। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट था वो उन्होंने यहाँ पे ये बताया था कि जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स है वो अपने यहाँ पे एक फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमते हैं, उनका फिक्स्ड एनर्जी लेवल होता है, और हर एक जो ऑर्बिट का होता है उसका यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट रेडियस होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा के का यहाँ पे डिफरेंट रेडियस है, फिर उसके बाद आगे हम सेकंड नंबर पे चलेंगे एल वाले पे, इसका डिफरेंट रेडियस है, और अगर हम यहाँ पे एम वाले पे चलेंगे तो इसका यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट रेडियस होगा। अब बात कर लेते हैं इसके यहाँ पे सेकंड पॉइंट की। तो उन्होंने यहाँ पे सेकंड पॉइंट में बताया था कि जितना भी जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूमता है उसका यहाँ पे क्या होता है, एक पर्टिकुलर एनर्जी लेवल होता है। मतलब पर्टिकुलर हर एक ऑर्बिट का एक पर्टिकुलर एनर्जी लेवल होता है, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन है जो ऑर्बिट में घूमते हैं वो अपनी एनर्जी को लूज नहीं करते हैं, और जिसकी वजह से जो हमारा यहाँ पे एटम है वो यहाँ पे क्या रहता है, स्टेबल रहता है। तो ये उनका यहाँ पे क्या था, सेकंड पॉइंट था। तो होप आपको यहाँ पे इनकी स्टेबिलिटी के बारे में ही पता चल गया होगा। और यहाँ पे बोहर्स मॉडल ऑफ एटम मैं इससे पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने इसके बारे में पाँच पॉइंट लिख रखे हैं।
अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन करके बता सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। Write the rules for writing of distribution of electrons in various shells for the first 18 elements. तो फर्स्ट 18 एलिमेंट्स में हमें यहाँ पे electrons किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होते हैं सेल्स में, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो हमारे पास यहाँ पे तीन शेल की बात हो रही है, तो यहाँ पे कौन से होंगे, के एल एम। तो इसमें हम यहाँ पे इसका अरेंजमेंट बताएंगे या इसका इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन बोल सकते हैं या इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी बोल सकते हैं। तो इसका यहाँ पे क्या रूल होता है, हम उसको यहाँ पे के शेल में कितने electrons डालते हैं, एल में कितने डालते हैं, एम में कितने डालते हैं, वो हमें यहाँ पे कैसे पता चलता है, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो यहाँ पे अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है अलग अलग शेल में, उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, electronic configuration of the element बोलते हैं। तो यहाँ पे हम नॉर्मली लिख सकते हैं arrangement of electrons in the atom in various shell is known as electronic configuration. तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, इसको हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बोल सकते हैं, electronic configuration of the element, of the element बोल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ कि जो यहाँ पे अरेंजमेंट होती है वो यहाँ पे कैसे होती है और हम इसको कैसे कर पाते हैं। अगर मैं यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons की बात करूँ तो किसी भी एनर्जी लेवल का हम मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकाल सकते हैं, उसके लिए यहाँ पे एक फॉर्मूला होता है और वो जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे क्या होता है, टू एन स्क्वायर होता है। क्या होता है यहाँ पे, टू एन स्क्वायर होता है। और एन जो होता है यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी लेवल होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एनर्जी लेवल, एन हमारा यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी लेवल होता है। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, एन हमारा यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी लेवल होता है। अगर इसमें एग्जांपल की बात करूँ, अगर मैं यहाँ पे एन की वैल्यू वन लेता हूँ तो एन की वैल्यू वन लेने पे हमारा पहला एनर्जी लेवल निकल जाएगा। जैसे कि अगर मैं एन की वैल्यू वन इस वाले फॉर्मूले में पुट करता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, टू इंटू वन का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या होगा, टू होगा। इसका मतलब जो यहाँ पे के शेल है उसमें हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना आ पाएगा, यहाँ पे टू आ पाएगा। सेम अगर मैं यहाँ पे सेकंड की बात करूँ, अगर मैं एन इक्वल टू टू लेता हूँ और ये वाली वैल्यू फॉर्मूला में पुट करता हूँ तो यहाँ पे हमारा क्या आएगा, टू इंटू टू का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो इसका मतलब जो हमारा एल शेल है उसमें हमारे मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons कितने आ पाएंगे, एट आ पाएंगे। सेम हम यहाँ पे थर्ड का भी निकाल पाएंगे, फोर्थ का भी निकाल पाएंगे और ऐसे फर्दर ऑन आगे तक हम यहाँ पे निकाल पाएंगे। तो ये फॉर्मूला हमें यहाँ पे याद रखना है, किसी भी सेल में कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons आ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सेकंड पॉइंट की। किसी भी एटम का जो आउटर मोस्ट शेल होता है उसमें एट इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा नहीं आएंगे, जबकि उसकी कैपेसिटी ज़्यादा क्यों ना हो। मान लो जैसे कि यहाँ पे हमारा एम में क्या कैपेसिटी इसकी 18 electrons की है, पर इसमें आठ से ज़्यादा electrons यहाँ पे नहीं आएंगे। क्या होंगे, इसके जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है, मान लो कि इसमें हमारा यहाँ पे क्या हो रहा है, इसमें नाइन electrons आ रहे हैं। क्या हो रहा है यहाँ पे, इसमें नाइन electrons आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये एट पे सेटिस्फाई होगा, तो एक यहाँ पे क्या करेगा, ये डोनेट कर देगा, एक यहाँ पे रिलीज कर देगा या डोनेट कर देगा, यहाँ पे लिख देता हूँ, एक रिलीज कर देगा और ये एट पे सेटिस्फाई हो जाएगा। तो कुल मिला के हम इसको यहाँ पे ऐसे समझ सकते हैं, जो हमारा आउटर मोस्ट ऑर्बिट है वो यहाँ पे एट electrons लेने के बाद वो यहाँ पे क्या होगा, फुल्ली सेटिस्फाई हो जाएगा, और वो एट से ज़्यादा वहाँ पे उसकी कैपेसिटी होने के बावजूद वो यहाँ पे एकोमोडेट नहीं कर पाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके लास्ट पॉइंट की। तो लास्ट पॉइंट में यहाँ पे बोला गया है, जैसे कि हमारा यहाँ पे के शेल है, अगर के में यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है तो वो यहाँ पे क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन एल को नहीं दे पाएगा या एल शेल में नहीं जाएगा जब तक कि यहाँ पे के शेल पूरी तरीके से भर नहीं जाता। मान लो कि हमारे पास यहाँ पे इलेवन इलेक्ट्रॉन है, तो इलेवन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या होंगे, पहले यहाँ पे क्या होगा, के पे जाएंगे हमारे टू electrons, फिर एल पे जाएंगे हमारे एट electrons, उसके बाद यहाँ पे एम पे जाएंगे वन इलेक्ट्रॉन। ऐसा नहीं है यहाँ पे के पे टू electrons जाने के बाद एम पे हमारे यहाँ पे नाइन electrons आ जाए, क्योंकि जब तक ये एल शेल पूरी तरीके से भर नहीं जाता जब तक ये एम के पास नहीं जाएगा। तो होप आपको थर्ड पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे इलेवन electrons हैं, तो इलेवन इलेक्ट्रॉन सबसे पहले यहाँ पे के शेल को भरेंगे, उसके बाद एल को भरेंगे, एल के बाद अगर बचता है तो एम के पास जाएंगे। ऐसा नहीं है यहाँ पे के के भरने के बाद सीधा एम के एम शेल के पास चले जाएं, इसको सबसे पहले यहाँ पे के को भरना पड़ेगा, एल को भरना पड़ेगा, उसके बाद ही आगे जा पाएंगे। होप आपको यहाँ पे इसके अरेंजमेंट समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे क्या पूछा गया है, define valency by taking the examples of silicon and oxygen. तो हमें यहाँ पे वैलेंसी को डिफाइन करना है और उसके बाद हमें यहाँ पे एग्जाम्पल से समझाना है कि सिलिकॉन एंड ऑक्सीजन की जो वैलेंसी है वो हम यहाँ पे कैसे निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे वैलेंसी क्या होती है वो हम यहाँ पे जान लेते हैं। The valency of an element is defined as the number of electrons lost, gained or share by one atom of the element to achieve the nearest inert gas electronic configuration. अब यहाँ पे होता क्या है, जो इनर्ट गैस नोबल कॉन्फ़िगरेशन होता है ये होता क्या है, इनर्ट गैस जो नोबल कॉन्फ़िगरेशन होता है ये बिल्कुल पूरी तरीके से स्टेबल होता है, ना ही ये क्या करता है electrons को लेता है और ना ही किसी को देता है, क्योंकि इसको यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ये पूरी तरीके से यहाँ पे क्या होता है स्टेबल होता है। तो वैलेंसी यहाँ पे क्या होती है, तो वो यहाँ पे क्या होती है, वो इलेक्ट्रॉन को लेगा और रिलीज करेगा यहाँ पे पूरी तरीके से स्टेबल होने के लिए। तो वो यहाँ पे क्या होगी, उसकी वैलेंसी होगी कि वो यहाँ पे कितने नंबर ऑफ electrons रिलीज कर रहा है, कितने नंबर ऑफ electrons यहाँ पे गेन कर रहा है अपने आप को स्टेबल करने के लिए।
तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ सिलिकॉन के एग्जाम्पल्स की। तो यहाँ पे हमें वैलेंसी निकालने के लिए हमें उसका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। तो सिलिकॉन का जो हमारा एटॉमिक नंबर होता है वो हमारे यहाँ पे कितना होता है, 14 होता है। कितना होता है, 14। इसका मतलब जो electrons प्रेजेंट होंगे वो यहाँ पे कितने होंगे, 14 ही होंगे, क्योंकि जो protons और electrons की संख्या होती है वो यहाँ पे क्या होती है, सेम होती है। तो किसी भी एटॉमिक नंबर को हम यहाँ पे कैसे डिफाइन करते थे, उसके नंबर ऑफ प्रोटॉन से या उसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। तो अगर यहाँ पे इसका सिलिकॉन का 14 एटॉमिक नंबर है तो इसका मतलब इसमें 14 electrons होंगे। अब यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ इसके शेल्स की। तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है और इसके जो सेल्स में electrons फिल होंगे वो यहाँ पे कैसे होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे के शेल होता है, उसके बाद एल होता है, उसके बाद यहाँ पे एम और उसके बाद एन होता है। बट हमारा यहाँ पे तीन सेल से काम बन जाएगा। और इस सेल में हम यहाँ पे कैसे electrons फिल करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए जो हम यहाँ पे फॉर्मूला यूज करते हैं वो है हमारे यहाँ पे टू एन स्क्वायर। तो एन अगर यहाँ पे वन लेंगे तो ये हमारे के शेल के लिए होगा। अगर मैं एन की वैल्यू वन पुट करता हूँ तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू। तो के में हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons कितना जाएगा, टू जाएगा। सेम अगर मैं यहाँ पे एन की वैल्यू टू पुट करता हूँ तो वो हमारे एल शेल के लिए होती है। इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ये टू की वैल्यू अगर मैं इस फॉर्मूले में पुट करता हूँ तो अगर मैं एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री पुट करता हूँ तो वो हमारे एम शेल के लिए होगा जो कि यहाँ पे एटीन होगा। बट इसमें यहाँ पे क्या एक एक्सेप्शन है, ये हमारा एट electrons फिल होने के बाद ही स्टेबल हो जाता है, इसको और electrons यहाँ पे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जैसे ही यहाँ पे एट electrons आते हैं ये यहाँ पे स्टेबल हो जाता है। तो एल में हमारे यहाँ पे कितना जाएगा, एट जाएगा। तो टोटल मिला के अब तक यहाँ पे टेन electrons फिल हो चुके हैं। तो इसका मतलब जो एम सेल है उसमें यहाँ पे कितने electrons जाएंगे, हमारे फोर electrons जाएंगे। और इसको यहाँ पे स्टेबल होने के लिए और कितने electrons चाहिए, फोर चाहिए, क्योंकि एम सेल यहाँ पे क्या होगा, एट electrons पे स्टेबल हो जाएगा। तो इसको फोर electrons और यहाँ पे क्या चाहिए, गेन करने हैं। इसको क्या करने हैं, गेन करने हैं, या यहाँ पे रिलीज कर देगा, ये यहाँ पे गेन कर देगा। अगर रिलीज करेगा तो ये यहाँ पे पूरी तरीके से इतना जो के और एल है ये स्टेबल हो जाएगा। अगर ये यहाँ पे गेन करेगा तो एम भी यहाँ पे क्या होगा, स्टेबल हो जाएगा। तो मान लो कि ये यहाँ पे गेन कर रहा है तो इसकी जो वैलेंसी होगी वो यहाँ पे क्या होगी, फोर होगी। और एक वैलेंसी निकालने का और फॉर्मूला होता है, वो यहाँ पे क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे नॉन मेटल की बात करूँ, क्योंकि सिलिकॉन यहाँ पे हमारा क्या है, नॉन मेटल है, तो नॉन मेटल यहाँ पे क्या होता है हमारा eight minus number of valence electron होता है। क्या होता है, eight minus number of valence electron. और नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या होता है, जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में electrons होते हैं। तो इस वाले आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो electrons है वो यहाँ पे क्या है, फोर है। तो अगर मैं यहाँ पे एट माइनस फोर करूँगा तो इसकी वैलेंसी यहाँ पे कितनी होगी, फोर होगी।
पर यहाँ पे जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बराबर भी हो रहा है तो इसमें आपको इतना समझ में नहीं आएगा। जब मैं इसका ऑक्सीजन का एग्जाम्पल लूँगा तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन का जो हमारा यहाँ पे एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे क्या होता है, एट होता है। इसका मतलब यहाँ पे एट ही electrons क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। और इसमें यहाँ पे क्या होगा, के और एल शेल भरेगा। के में यहाँ पे कितने electrons फिल होंगे, टू। एल में यहाँ पे कितने होंगे, सिक्स। और इसको यहाँ पे स्टेबल होना है एल को, क्योंकि यहाँ पे एट पे क्या होता है, स्टेबल होता है, तो इसको यहाँ पे दो electrons और चाहिए। तो कितने electrons चाहिए, वही इसकी यहाँ पे क्या होगी, वैलेंसी होगी। तो टू electrons और चाहिए स्टेबल होने के लिए, तो दो इसकी यहाँ पे क्या होगी, वैलेंसी होगी। हम इसको एक तरीके से और निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले के जरिए, जैसे कि यहाँ पे मैंने ऊपर लिखा था नॉन मेटल का। तो नॉन मेटल हमारे यहाँ पे क्या होता है, eight minus number of valence electron होता है। तो यहाँ पे हमारा नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, सिक्स है। तो एट माइनस सिक्स कितना होगा हमारा यहाँ पे, टू होगा। तो इसकी वैलेंसी यहाँ पे कितनी होगी हमारी ऑक्सीजन की, टू होगी। तो हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं और इस तरीके से भी निकाल सकते हैं कि यहाँ पे इसको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए या इनर्ट गैस इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन को पूरा करने के लिए। तो वो भी यहाँ पे क्या है, टू है। होप आपको ये वाला क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा गया है, एक्सप्लेन विद एग्जाम्पल्स। तो हमें यहाँ पे जो चार चीज़ दे रखी है इसको हमें यहाँ पे एग्जाम्पल्स के साथ समझाना है। जैसे कि यहाँ पे एटॉमिक नंबर पूछा है, मास नंबर पूछा है, आइसोटोप्स पूछा है और आइसोबार्स पूछा है। और हमें यहाँ पे आइसोटोप्स के दो यूजेस भी बताने हैं कि हमें यहाँ पे आइसोटोप्स कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पे एटॉमिक नंबर होता क्या है। जो एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे नंबर ऑफ protons के बेसिस पे डिफाइन होता है। जितना यहाँ पे नंबर ऑफ protons होगा किसी भी एटम में, वही उसका यहाँ पे क्या होगा, एटॉमिक नंबर होगा। तो अगर इसको यहाँ पे डिफाइन करना पड़े तो आप क्या लिखोगे वो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। The number of protons, the number of protons, the number of protons in one atom, the number of protons in one atom of an element, of an element is known as atomic number. Simple, is known as atomic number, is known as atomic number of that element. आप लिख सकते हो, बट मैं इतना ही छोड़ देता हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है, जो एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे क्या होता है, नंबर ऑफ protons होता है किसी भी एटम का, उसी को यहाँ पे क्या बोला गया है, एटॉमिक नंबर बोला गया है। इसको हम यहाँ पे एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ कार्बन की, तो कार्बन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो हम यहाँ पे नॉर्मली क्या लिखते हैं, सिक्स लिखते हैं। अगर हमें ना भी पता हो इसका एटॉमिक नंबर, हमें यहाँ पे ये पता होना चाहिए कि जो कार्बन एटम होता है उसमें यहाँ पे कितने नंबर ऑफ protons प्रेजेंट होते हैं। तो कार्बन जो यहाँ पे एटम होता है इसमें यहाँ पे जो मिडल में क्या होते हैं, सिक्स प्रोटॉन प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं यहाँ पे, सिक्स प्रोटॉन प्रेजेंट होते हैं और सिक्स प्रोटॉन की ही वजह से इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे क्या होता है, सिक्स हो पाता है। सेम अगर मैं यहाँ पे हीलियम की बात करूँ तो हीलियम में यहाँ पे टू protons प्रेजेंट होते हैं। टू protons की वजह से इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे क्या होता है, टू होता है। होप अब आपको यहाँ पे क्लियर होगा एटॉमिक नंबर के बारे में। अभी तक मैंने यहाँ पे जो एटॉमिक नंबर के बारे में बताया आपको, वो आपको ये बताया कि जितने भी वहाँ पे protons प्रेजेंट होंगे वो यहाँ पे एटॉमिक नंबर के बराबर होंगे। बट यहाँ पे इसकी एक और डेफिनेशन हो सकती है, जितने नंबर ऑफ electrons वहाँ पे प्रेजेंट होंगे वो भी यहाँ पे एटॉमिक नंबर के बराबर ही होंगे। तो इसमें आप कंफ्यूजन मत होना। तो यहाँ पे नंबर ऑफ protons हो या नंबर ऑफ electrons हो, दोनों से ही हम यहाँ पे एटॉमिक नंबर को डिफाइन कर सकते हैं। इसलिए मैं यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके लिख देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे एटॉमिक नंबर ऑफ एलिमेंट, अगर मैं एटॉमिक नंबर की बात करूँ तो वो यहाँ पे number of protons in one atom भी हो सकता है, number of protons in one atom भी हो सकता है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या हो सकती है, number of electrons, number of electrons in one neutral atom. क्या होगा यहाँ पे, इन वन न्यूट्रल एटम होगा, क्योंकि वो यहाँ पे न्यूट्रल होना चाहिए, उस पर किसी भी तरह का यहाँ पे चार्ज नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे इसको ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं। होप आपको यहाँ पे एटॉमिक नंबर के बारे में पता चल गया होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ मास नंबर की। तो अगर हमें यहाँ पे मास नंबर को डिफाइन करना पड़े तो हम यहाँ पे इसको इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, the sum of number of protons and number of neutrons in one atom of element. तो यहाँ पे लिख सकते हैं, या नॉर्मली मैं यहाँ पे सिंपल लिख देता हूँ, number of protons, number of protons plus number of neutrons, number of neutrons. तो ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, मास नंबर होगा। अगर मैं यहाँ पे हीलियम की बात कर लेता हूँ तो हीलियम का यहाँ पे एटॉमिक नंबर यहाँ पे क्या होता है, टू होता है। इसका मतलब इसमें जो protons प्रेजेंट होते हैं वो यहाँ पे कितने प्रेजेंट होते हैं, टू protons प्रेजेंट होते हैं, और टू ही इसमें यहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, neutrons प्रेजेंट होते हैं। तो इस वजह से इसका जो यहाँ पे एटॉमिक मास होगा वो यहाँ पे क्या होगा, फोर एटॉमिक मास यूनिट हो जाएगा, या इसको नॉर्मली हम यहाँ पे फोर यू भी लिख सकते हैं। होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अगर एक और एग्जांपल की बात करूँ यहाँ पे कार्बन की, तो कार्बन का जो एटॉमिक नंबर होता है सिक्स होता है। इसका मतलब यहाँ पे सिक्स प्रोटॉन प्रेजेंट होते हैं सिक्स प्रोटॉन और सिक्स यहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं हमारे? न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? न्यूट्रॉन। तो सिक्स और सिक्स मिलकर यहाँ पे कितने हो गए? ट्वेल्व हो गए। तो ट्वेल्व इसका यहाँ पे क्या होगा? एटॉमिक मास यूनिट होगा, या ट्वेल्व यू लिख सकते हैं। तो कार्बन का जो एटॉमिक मास होता है वो यहाँ पे क्या होता है? ट्वेल्व एटॉमिक मास यूनिट होता है। या इसको यहाँ पे हम एक तरीके से और डिफाइन कर सकते हैं। जो हमारा यहाँ पे मास नंबर होता है, जो हमारा मास नंबर होता है वो हमारा किसके बराबर होता है? Atomic number, atomic number plus number of neutrons, number of neutrons. ऐसा मैंने क्यों लिखा? क्योंकि जो यहाँ पे एटॉमिक नंबर होता है वो यहाँ पे नंबर ऑफ protons के बराबर ही लेते हैं, protons equal to atomic number. और अगर मैं यहाँ पे इन दोनों के बीच के रिलेशनशिप की बात करूँ कि इसको हम यहाँ पे कैसे लिखते हैं, दोनों को अगर हमें एक साथ लिखना पड़े तो हम यहाँ पे कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे सिंबल ऑफ एलिमेंट। क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? सिंबल ऑफ एलिमेंट लिखेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे सबसे ऊपर लिखेंगे मास नंबर। क्या लिखेंगे यहाँ पे? मास नंबर। और नीचे हम यहाँ पे लिखेंगे एटॉमिक नंबर। क्या लिखेंगे यहाँ पे? Atomic number. फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पे कार्बन का लिखना है तो कार्बन का जो मास नंबर होता है वो हमारा यहाँ पे क्या होता है? ट्वेल्व होता है और एटॉमिक नंबर यहाँ पे सिक्स होता है। होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा दोनों के बीच का रिलेशनशिप। अब जो हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा यहाँ पे आइसोटोप्स एंड आइसोबार्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आइसोटोप्स की बात कर लेता हूँ। इसका यहाँ पे एक सिंपल डेफिनेशन है, उसको मैं यहाँ पे डिवाइड करके लिखूंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आइसोटोप्स की बात कर लेता हूँ। आइसोटोप जो होता है यहाँ पे क्या होता है? सेम एलिमेंट होता है। क्या होता है यहाँ पे? सेम एलिमेंट होता है। सेकंड चीज़ यहाँ पे क्या होती है इसमें? सेम एटॉमिक नंबर, मतलब एलिमेंट भी सेम होता है, एटॉमिक नंबर भी सेम होता है। बट यहाँ पे एक चीज़ डिफरेंट होती है और वो यहाँ पे क्या होता है? इसका मास नंबर। इसमें यहाँ पे क्या होता है? डिफरेंट मास नंबर होता है। क्या होता है? डिफरेंट मास नंबर होता है, डिफरेंट मास नंबर। जैसे कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो यहाँ पे जो डायग्राम है ये यहाँ पे किसके हैं? क्लोरीन आइसोटोप के हैं, क्लोरीन 35 एंड क्लोरीन 37। तो ये क्लोरीन 35 और 37 ये डिफरेंट मास के क्यों हो पाए? क्योंकि इसमें जो प्रोटॉन होता है वो तो यहाँ पे क्या होता है? सेम होता है, दोनों में यहाँ पे 17 नंबर ऑफ प्रोटॉन प्रेजेंट है, बट यहाँ पे डिफरेंट क्या है? डिफरेंट यहाँ पे क्या है? 18 न्यूट्रॉन है और इस वाले में यहाँ पे क्या है? 20 न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, जिसके वजह से जो इनका एटॉमिक मास है वो यहाँ पे डिफरेंट है। पहले वाले का जो एटॉमिक मास है वो यहाँ पे 35 है एंड दूसरे वाले का यहाँ पे क्या है? 37 है। तो इसको हम यहाँ पे ध्यान से समझते हैं। जो आइसोटोप्स होता है उसमें एलिमेंट भी सेम होता है, एटॉमिक नंबर भी सेम होता है, बट जो मास नंबर होता है वो यहाँ पे डिफरेंट होता है because of different number of neutron. तो यहाँ पे प्रेजेंस ऑफ neutrons पे डिपेंड करता है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो डिफरेंट नंबर ऑफ neutrons की वजह से होता है, different number of neutrons की वजह से यहाँ पे क्या होता है, इसका जो डिफरेंट मास नंबर होता है, क्योंकि जो protons प्रेजेंट होते हैं वो यहाँ पे सेम होते हैं और मास नंबर को जब भी हम कैलकुलेट करते हैं वो यहाँ पे number of protons plus number of neutron से ही करते हैं और यहाँ पे न्यूट्रॉन की संख्या वेरी करने की वजह से इसका एटॉमिक मास क्या होता है, डिफरेंट होता है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ आइसोबार्स की। किसकी बात कर लेता हूँ? आइसोबार्स की, वो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे कर लेता हूँ। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आइसोबार्स की। जो आइसोबार्स होते हैं वो यहाँ पे क्या होता है, इसको हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। जो आइसोबार्स होते हैं इसको भी मैं यहाँ पे पार्ट वाइज डिवाइड करूँगा। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे क्या होता है, जो इसका मास नंबर होता है वो यहाँ पे क्या होता है, सेम होता है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ same mass number, same mass number होता है। सेकंड चीज़ यहाँ पे क्या होती है, सेकंड चीज़ यहाँ पे क्या होती है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है। क्या होता है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर। और जो एलिमेंट होता है वो भी यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट होता है, डिफरेंट एलिमेंट्स। तो इसमें सिर्फ एक ही चीज़ सेम होती है, वो है हमारा यहाँ पे मास नंबर। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे अर्गन और कैल्शियम की बात करूँ, एग्जाम्पल ज़रूरी है, जैसे कि मैं अगर यहाँ पे अर्गन की बात करूँ और कैल्शियम की बात करूँ, तो अर्गन और कैल्शियम का जो यहाँ पे एटॉमिक मास होता है वो यहाँ पे क्या होता है, 40 होता है। इसका भी यहाँ पे क्या होता है, 40 यू होता है, या ए एम यू भी लिख सकते हैं, एटॉमिक मास यूनिट, या नॉर्मली यू भी लिख सकते हैं। बट इसका जो यहाँ पे एटॉमिक नंबर होता है इसका यहाँ पे 18 होता है और कैल्शियम का यहाँ पे क्या होता है, 20 होता है। और ये एलिमेंट भी डिफरेंट है, तो आइसोबार्स को यहाँ पे सिंपल डिफाइन कर सकते हैं। इसमें सेम मास नंबर होता है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, डिफरेंट एलिमेंट्स होता है। और ये आपको एग्जाम्पल से अच्छे तरीके से याद होगा। जैसे कि हम यहाँ पे अर्गन और कैल्शियम की बात करते हैं, ये हमारा यहाँ पे क्या है, डिफरेंट एटॉमिक नंबर है, डिफरेंट एलिमेंट्स है, बट इनका दोनों का जो है 40 एटॉमिक मास यूनिट होता है। मतलब जो मास नंबर होता है वो यहाँ पे दोनों में सेम होता है। और यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा, जो हमारा आइसोटोप्स होता है उसमें यहाँ पे कुछ यूजेस भी हमें कभी-कभी पूछ लेते हैं। तो आइसोटोप्स के यहाँ पे पहला जो यूज़ है वो यहाँ पे क्या है, जो आइसोटोप यूरेनियम है, यूरेनियम 235, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो यहाँ पे यूरेनियम 235 है वो हमारा किस में काम आता है, न्यूक्लियर रिएक्टर में काम आता है। किस में काम आता है, न्यूक्लियर रिएक्टर में। न्यूक्लियर रिएक्टर मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, जो टरबाइन चलाते हैं, उसको यहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्टर बोला जाता है। उसमें एक तरह का ये फ्यूल के तरह काम करता है। किसके तरह काम करता है, फ्यूल के तरह काम करता है। सेकंड जो चीज़ है वो हमारा किस में काम आता है, आइसोटोप ऑफ कोबाल्ट। कोबाल्ट का जो आइसोटोप होता है वो किस में काम आता है, हमारा ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर में। किस में काम आता है, ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर में काम आता है, ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर में काम आता है कोबाल्ट का आइसोटोप। और जो तीसरा है हमारा यहाँ पे आइसोटोप ऑफ आयोडीन, आयोडीन का जो आइसोटोप है वो हमारा किस में काम आता है, ट्रीटमेंट ऑफ गोइट्री। किसका, गोइट्री, जो यहाँ पे गले में यहाँ पे बहुत बड़ा फूल जाता है, सूजन सी आ जाती है, वो आयोडीन की कमी की वजह से आती है। तो ये यहाँ पे क्या करता है, इसका गोइट्री का ट्रीटमेंट करता है। वो जो बीमारी होती है, जो गले में सूजन होती है, उसको यहाँ पे गोइट्री करते हैं और वो डिफिशियंसी ऑफ आयोडीन की वजह से होता है। होप आपको यहाँ पे आइसोबार्स और आइसोटोप्स के बारे में समझ में आ गया होगा। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे क्या पूछा गया है। N A positive has completely filled K and L shells explain. तो यहाँ पे जो सोडियम पे पॉजिटिव चार्ज है ये यहाँ पे के एंड एल सेल्स को यहाँ पे पूरी तरीके से भर देता है। तो वो हमें यहाँ पे बताना है ऐसा क्यों हो रहा है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे सोडियम का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। सोडियम का यहाँ पे सिंबल होता है एन ए, ये हमारा यहाँ पे क्या है, सोडियम है। और इसका जो यहाँ पे हमारा एटॉमिक नंबर होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, इलेवन होता है। इलेवन इसका यहाँ पे क्या है, एटॉमिक नंबर है। इसका मतलब जो electrons प्रेजेंट होंगे वो भी इसमें यहाँ पे कितने होंगे, इलेवन ही प्रेजेंट होंगे। और इलेवन electrons के लिए अगर मैं यहाँ पे के एल शेल्स भरता हूँ तो वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार भरेंगे, के एल एम। तो के में हमारा टू जाएगा, एल में एट और एम में हमारा आउटर मोस्ट जो है उसमें कितना बचेगा, वन। और इसको हम यहाँ पे कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वो हम यहाँ पे टू एन स्क्वायर के फॉर्मूले से क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर पाते हैं। अगर मैं यहाँ पे एन की वैल्यू वन पुट करूँगा तो वो हमारे के शेल के लिए होगी, क्योंकि यहाँ पे टू electrons जाता है। अगर मैं यहाँ पे एन की वैल्यू टू पुट करूँगा तो वो हमारे एल शेल के लिए होगी, क्योंकि इसमें eight maximum number of electrons हो पाते हैं। ऐसे हम यहाँ पे आगे चलते रहेंगे। तो अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ यहाँ पे एन ए की। तो एन ए में यहाँ पे इलेवन electrons थे, तो यहाँ पे आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन जा रहा है हमारा, वन जा रहा है। तो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं एन ए प्लस की। तो एन ए प्लस का मतलब यहाँ पे होगा क्या, एन ए प्लस का मतलब यहाँ पे ये है कि इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन क्या करा, रिलीज कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया या लूज कर दिया। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर ये यहाँ पे अपना एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है तो इस पे पॉजिटिव चार्ज होगा। तो इसका मतलब जो एम शेल पे इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, इसने ये किसी और को दे दिया, तो इसके पास अब जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो यहाँ पे क्या होगा, के और एल। तो यहाँ पे क्या होगा, टू एंड एट। तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो हमारा किसके लिए है, एन ए प्लस के लिए है, क्योंकि इसने अपना क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया। एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करने के बाद ये पूरी तरीके से यहाँ पे क्या होगा, स्टेबल हो जाएगा और यहाँ पे के एंड एल शेल्स पूरी तरीके से फिल हो पाएंगे। होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे क्या पूछा गया है। If bromine is available in the form of say two isotopes, तो यहाँ पे 79 इसका यहाँ पे क्या है, एटॉमिक मास है और 35 इसका एटॉमिक नंबर है किसका, ब्रोमीन का। और जो इसका परसेंटेज है वो यहाँ पे क्या है, 49.7 परसेंटेज है पहले वाले आइसोटोप का। सेकंड वाले का जो यहाँ पे एटॉमिक मास है वो यहाँ पे कितना है, 81 है और जो एटॉमिक नंबर है वो यहाँ पे क्या है, 35 है। दोनों में सेम ही है। ये किसकी बात करें हम यहाँ पे, ब्रोमीन की बात कर रहे हैं। हमें यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना है कि इन दोनों का यहाँ पे एवरेज एटॉमिक मास कितना होगा। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले जो हमें यहाँ पे गिवन चीज़ है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो हमें यहाँ पे गिवन है वो यहाँ पे क्या है, मास ऑफ 79 35 ब्रोमीन। इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है, 79 इसका यहाँ पे क्या है, एटॉमिक मास है, 35 एटॉमिक नंबर है। तो इसका जो यहाँ पे पहला आइसोटोप है, इसका मतलब यहाँ पे जो इसका एटॉमिक मास होगा वो हमारे यहाँ पे कितना है, 79 है। और इसका जो यहाँ पे एबुंडेंस है, मतलब ये कितने मात्रा में यहाँ पे मिलता है वो यहाँ पे कितना है, 49% है। तो यहाँ पे मैं इसका एबुंडेंस लिख देता हूँ, वो हमारे यहाँ पे कितना है, 49.7 परसेंटेज है। तो यहाँ पे लिख देते हैं इसका एबुंडेंस कितने मात्रा में हमें यहाँ पे मिलता है, 49.7 परसेंटेज। ये इसके पहले आइसोटोप का है। सेकंड वाले की बात कर लेते हैं, मास ऑफ 8135 ब्रोमीन। इसका मतलब यहाँ पे जो इसका मास है वो यहाँ पे कितना है, 81 है। और ये कितनी मात्रा मिल रहा है वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। इसका जो एबुंडेंस है वो हमारा यहाँ पे कितना है, 50.3% है। कितना है, 50.3 परसेंटेज है। और हमें यहाँ पे निकालना क्या था, इसका एवरेज एटॉमिक मास निकालना था। तो एवरेज एटॉमिक मास निकालने के लिए इसकी परसेंटेज को हमें हटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे कर लेते हैं average atomic, average atomic mass of bromine. तो कैसे निकालेंगे वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, इसका जो एटॉमिक मास है उसको मल्टीप्लाई करना है किससे, इसके परसेंटेज से। तो वो कितना था हमारा 49.7। परसेंटेज का साइन हटते के साथ ही ये किससे डिवाइड हो जाएगा हमारा, 100 से डिवाइड हो जाएगा। ये हमारा पहले वाले आइसोटोप के लिए था। अब सेकंड वाला जो हमारा यहाँ पे क्या है उसको प्लस कर देंगे। उसका एटॉमिक मास यहाँ पे कितना था, 81 था, और मल्टीप्लाई करना है उसके यहाँ पे परसेंटेज कितनी थी, 50.3 परसेंट का साइन हटते के साथ ही 100 से यहाँ पे क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको 49.7 को 79 से मल्टीप्लाई करना है। तो देखते हैं यहाँ पे कितना आएगा, 49.7 मल्टीप्लाई विद 79।
नाइन सेवन जो यहाँ पे कितना होता है? सिक्सटी थ्री होता है, तो यहाँ पे कितना आएगा हमारा? थ्री आएगा, सिक्स कैरी चला गया। नाइन नाइन या एटी वन, एटी वन और सिक्स, एटी सेवन, सेवन गया, एट कैरी चला गया। नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और एट कितना हो गया यहाँ पे? फोर्टी फोर हो गया। अब सेवन से मल्टीप्लाई करना है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का नाइन, फोर कैरी गया, सेवन नाइन जा sixty three, sixty seven, six carry गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और सिक्स कितना हो गया यहाँ पे? थर्टी फोर हो गया। प्लस करने पे कितना आएगा? थ्री, नाइन सेवन सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी गया, एट और फोर ट्वेल्व, वन कैरी गया, फोर फोर एट वन नाइन, यहाँ पे कितना आ गया हमारा? थ्री नाइन टू सिक्स थ्री। तो वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं थ्री नाइन टू सिक्स थ्री, और यहाँ पे क्या था? फोर्टी नाइन पॉइंट सेवन था, एक डिजिट के बाद पॉइंट था तो पॉइंट लगा देंगे और यहाँ पे हंड्रेड लिख देंगे। अब यहाँ पे प्लस कर लेते हैं। अब एट्टी वन को किससे मल्टीप्लाई करना है? फिफ्टी पॉइंट थ्री से, वो भी कर लेते हैं। Fifty point three multiply with eighty one, तो पहले यहाँ पे फाइव जीरो थ्री लिख देते हैं वन से मल्टीप्लाई करने पे। एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और एट फाइव जा यहाँ पे कितना होता है? फोर्टी होता है। Three four five two seven zero four, तो यहाँ पे हमारा कितना आ गया? Four zero seven four point three आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी पॉइंट थ्री था और हमें यहाँ पे किससे डिवाइड करना है? हंड्रेड से। अब यहाँ पे हंड्रेड का एलसीएम ले सकते हैं हम। हंड्रेड का हमने यहाँ पे क्या करा? एलसीएम ले लिया और दोनों को हमें यहाँ पे क्या करना है? प्लस करना है। तो इसके नीचे मैं लिख देता हूँ three nine two six three, plus करने पे हमारा यहाँ पे कितना आएगा? थ्री थ्री यहाँ पे कितने हो गए? सिक्स, सिक्स फोर टेन का जीरो, वन कैरी गया, सेवन टू नाइन, नाइन और यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा? टेन हो जाएगा। फिर एक और कैरी गया, यहाँ पे भी टेन आ गया और यहाँ पे एक और कैरी जाएगा तो फोर थ्री एट। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अगर मैं इसको यहाँ पे हंड्रेड से डिवाइड करता हूँ तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा? एट्टी पॉइंट जीरो जीरो सिक्स। अब आप सोच रहे हो कि यहाँ पे हंड्रेड से डिवाइड करने पे एट्टी पॉइंट जीरो जीरो सिक्स क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे पहले से ही एक पॉइंट लगा हुआ था, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो three nine two six point three और four zero seven four point three, और यहाँ पे हंड्रेड से डिवाइड करने पे ये पॉइंट खिसक के यहाँ पे एट्टी पे आ जाएगा। तो कुल मिला के अगर मैं इसका एवरेज निकालना चाहूँ तो हम इसको नेगलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं eighty A M U atomic mass unit, या नॉर्मली आप एट्टी यू भी लिख सकते हो। तो इसका हमारे यहाँ पे एवरेज एटॉमिक मास निकल चुका है। होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमसे क्या पूछा गया है। The average atomic mass of a sample of an element X is sixteen point two atomic mass unit. What are the percentages of isotopes? sixteen यहाँ पे एटॉमिक मास है, एट एटॉमिक नंबर है, और यहाँ पे एटीन एटॉमिक मास है, एट एटॉमिक नंबर है, और यहाँ पे हमें दो सैंपल दे रखे हैं और दोनों का हमें यहाँ पे परसेंटेज बताना है। हमें यहाँ पे एबुंडेंस बताना है कि यहाँ पे कितने परसेंटेज में दोनों आइसोटोप्स हमें मिलेंगे। तो इसको यहाँ पे करते हैं सॉल्व, और हमें यहाँ पे क्या क्या गिवन है वो हमें यहाँ पे लिख लेना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेंगे मास ऑफ मास ऑफ सिक्सटीन एट एक्स की। तो इसमें यहाँ पे जो मास है इसका एटॉमिक मास वो यहाँ पे कितना है, सिक्सटीन यू है। और इसमें हम जो यहाँ पे परसेंटेज लेंगे वो हमें नहीं पता, इसकी परसेंटेज हमें नहीं पता, वो तो हमें यहाँ पे निकालनी है। तो इसकी परसेंटेज को हम यहाँ पे क्या मान लेते हैं, एक्स परसेंटेज मान लेते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सेकंड वाले की, मास ऑफ एटीन एट एक्स की। इसमें जो मास होगा वो हमारा ये वाला होगा 18, तो हम यहाँ पे 18 यू लिख सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इस परसेंटेज की, तो इसकी जो यहाँ पे परसेंटेज होगी वो भी हमें यहाँ पे नहीं पता। तो यहाँ पे दोनों की परसेंटेज मिला के कितनी होनी चाहिए थी, 100% होनी चाहिए थी। अगर एक की हम यहाँ पे एक्स मान रहे हैं तो दूसरे की हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 100 माइनस एक्स परसेंटेज लिखेंगे। अगर एक की यहाँ पे एक्स परसेंट है तो दूसरे की यहाँ पे 100 माइनस एक्स होगी, ये आपको पता होना चाहिए। अब दोनों आइसोटोप्स को मिला के यहाँ पे कितना परसेंटेज बनता है, 100% बनता है। तो एक की अगर हम यहाँ पे एक्स लेंगे तो दूसरे की यहाँ पे क्या लेंगे, 100 माइनस एक्स परसेंटेज लेंगे। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ दोनों के एवरेज एटॉमिक मास की। किसकी बात कर लेते हैं यहाँ पे, एवरेज एटॉमिक मास की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ एवरेज एटॉमिक मास, वो हम यहाँ पे कैसे निकालेंगे, average atomic mass of X element. Atomic mass से हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसके परसेंटेज से। तो इसका यहाँ पे कितना था, एक्स परसेंट था, परसेंट का साइन हटते के साथ ही 100 से डिवाइड हो जाएगा। प्लस सेकंड वाले का जो एटॉमिक मास था वो यहाँ पे कितना था, 18 था। इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा 100 माइनस एक्स, परसेंटेज का साइन हटते के साथ ही नीचे 100 से क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, इसको हमें कैलकुलेट करना है। तो हमें एवरेज एटॉमिक मास पहले से ही गिवन है, कितना है, 16.2 यू. तो इसको हम यहाँ पे इससे कंपेयर कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको फिर से लिख सकता हूँ 16.2 इक्वल टू 16x upon 100 plus 1800 minus 18x upon 100 हो जाएगा। तो इससे हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं, इसको यहाँ पे फर्दर आगे सॉल्व करते हैं और देखते हैं यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ रही है। तो सिंपल हम यहाँ पे 16.2 लिखेंगे, इन दोनों में यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 16x प्लस 1800 माइनस का यहाँ पे कितना आ गया 18x आ गया। किसका आएगा, माइनस का 18x आएगा और ये 100 के ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगी तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये 1620 हो जाएगा। और ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 16x माइनस का 18x माइनस का 2x प्लस का यहाँ पे 1800।
अब ये जो 1800 है वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, लेफ्ट साइड चला जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 1620 माइनस का 1800 और यहाँ पे कितना हो गया माइनस का टू एक्स, और इसको यहाँ पे सॉल्व करने पे कितना आएगा, माइनस का 180 आएगा और यहाँ पे कितना आ रहा माइनस का टू एक्स, तो माइनस से माइनस कट गया और यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या होगी 180 डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना बचेगा 90 बचेगा। कितना बचेगा 90। और ये जो यहाँ पे x की वैल्यू हमारी 90 आई है, इसको हमें किस में पुट करना है, इसके परसेंटेज में पुट करना है। क्या करना है, इसके परसेंटेज में पुट करना है। तो पहले वाले आइसोटोप का यहाँ पे क्या था 16 18x, इसके लिए जो यहाँ पे परसेंटेज बनेगी पहले वाले आइसोटोप के लिए वो यहाँ पे कितनी बनेगी वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। इसके लिए जो यहाँ पे परसेंटेज बनेगी वो हमारी एक्स परसेंटेज ली थी हमने, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, इसके लिए 90% लिखना पड़ेगा। और जो दूसरा वाला था वो हमारे यहाँ पे क्या था 18 8x था, और इस वाले आइसोटोप की जो यहाँ पे परसेंटेज है वो यहाँ पे कितनी होगी, उसके लिए हमें यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा। किससे माइनस करना पड़ेगा, 100 माइनस एक्स। तो एक्स हमारे यहाँ पे कितना निकला था 90, तो इसके यहाँ पे कितनी होगी 10% होगी। तो पहले वाले आइसोटोप के लिए 90%, दूसरे वाले आइसोटोप के लिए यहाँ पे कितना निकल गया 10%। होप आपको ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।